हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z7 Android mobile phone में आप जो है home screen layout setting को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, इसे सेलेक्ट करना है। अब आपको है ना अगले पेज में ये सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा होम सेटिंग का, होम सेटिंग पे सिलेक्ट करना है। अब आपको है ना होम सेटिंग के इस पेज में ये नीचे की साइड में ऑप्शन मिलेगा home screen layout, ठीक है, इसे आपको है ना सिलेक्ट करना है। अब आपका है ना यहाँ पर ये देखिए कि यहाँ पर ना पहले से आपका किसी इन दो नीचे ये जो दो ऑप्शन दे रखे हैं आपको नीचे बॉक्सेस में, ठीक है, दो ऑप्शन दे रखे हैं। एक तो है ये देखिए मैं पास करके दिखा देता हूँ, फोर इंटू सिक्स है और दूसरा है फाइव इंटू सिक्स, ठीक है। इन दोनों में से आपका पहले से किसी एक पे सिलेक्टेड होगा, ठीक है। जैसे मेरा ये फाइव इंटू सिक्स पे पहले से सिलेक्टेड है। ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे मेरा फाइव इंटू सिक्स सिक्स यहाँ पे लिखा हुआ है ना, ये क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पर ये देखिए मेरे मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन है, यहाँ पे ऊपर की साइड से पाँच लाइन है, एक दो तीन चार पाँच, ऊपर की साइड से पाँच है और ये इस तरीके से, ठीक है, जो सीधी खड़ी लाइन है ना, तो यहाँ पर छः लाइनें होंगी, ठीक है। मतलब इसमें पांच लाइनें हैं, लेकिन इसमें जो इस तरीके से जो लाइनें होती है ना ये छः होती है, मतलब इस तरीके से पांच होती है और इस तरीके से लेटी हुई ये छः होती हैं। देखिए यहाँ पर ये देखिए एक लाइन ये हो गई, दूसरी ये हो गई, तीसरी ये हो गई, चौथी, पांचवी और ये छठी, ठीक है। और ये खड़ी लाइन है एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो ये आपका फाइव इंटू सिक्स है, ठीक है। अब ये इस तरीके से आप जो है ना home screen layout को अगर आप फोर इंटू सिक्स पे इस पे सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, और इसे अप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो अब देखिए मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन में आपकी जो है इस तरीके से फोर लाइन हो जाएगी खड़ी हुई, एक दो तीन चार, ठीक है, और लेटी हुई लाइन हो जाएगी आपकी छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो ये home screen layout ना आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं या यानी कि इसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।